aam aadmi पार्टी ने सोमवार को आरोप लगाया कि संसद भवन के उद्घाटन समारोह में राष्ट्रपति को ना बुला करके बीजेपी ने आदिवासियों और पिछड़े समुदायों का अपमान किया है। आप सांसद Sanjay Singh ने कहा कि बीजेपी दलितों, पिछड़ों और आदिवासियों की जन्मजात विरोधी है। बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी 28 मई को नए संसद भवन का उद्घाटन करने जा रहे हैं। Sanjay Singh ने एक ट्वीट कर कहा, बीजेपी दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों की जन्मजात विरोधी है। महामहिम के अपमान की दूसरी घटना। पहला अपमान प्रभु श्री राम के मंदिर शिलान्यास में भी श्री रामनाथ कोविंद जी को नहीं बुलाया। दूसरा अपमान संसद भवन के उद्घाटन समारोह में महामहिम राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी को ना बुलाना। इससे पहले कांग्रेस ने संसद के नए भवन का उद्घाटन राष्ट्रपति से कराए जाने की मांग पर जोर दिया। कांग्रेस ने कहा कि लोकतांत्रिक मूल्य और संवैधानिक शुचिता का सम्मान होना चाहिए। मुख्य विपक्षी दल ने यह भी कहा कि 28 मई को होने वाले इस कार्यक्रम में राष्ट्रपति की उपस्थिति होनी चाहिए और इसके लिए प्रधानमंत्री मोदी को राष्ट्रपति मुर्मू से आग्रह करना चाहिए। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने आरोप लगाया कि भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की सरकार में राष्ट्रपति का पद महज प्रतीकात्मक बनकर रह गया है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने रविवार को कहा था कि संसद के नए भवन का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी को नहीं बल्कि राष्ट्रपति को करना चाहिए।